धरसीवा इस सीथ फैक्टरी में पाँच महने काम करने के बाद मजदूर अपने मजदूरी के लिए दरदर भटकने के मजबूर है दरसल मजदूरों ने बताया कि फार्चुन मेटेलीक फैक्टरी में वह पाँच महने पहले चिम्नी रिपेरिंग का काम किया था जिसका दील लगभग दो लाग से जादा का बना है लेकिन अभी तक इसका भुकतान नहीं हो सका है तो वहीं प्रबंधन का कहना है कि इनका भुकतान किसी तरह से बाकी नहीं है मामले को लेकर मजदूर पूलीस थाना पहुँचे थे लेकिन पूलीस आश्वासन देकर हाथ खड़ा कर लिया है फिर मामला स्रम कर्याले पहुँचा लेकिन स्रम कर्याले के बुलावा के बाद धी फैक्टरी प्रगवंध कर्याले नहीं पहुँचे लेकिन नया के उमीद में हतास मज़दूर अब कलेक्टेट पहुंचे हैं सरकारी दफ्तरों से सिर्फ आस्रासन मिलने के बाद मज़दूरों ने हतासा जाहिर करते हुए आस्रासन की चेतावनी दी है अब देखना होगा की कलेक्टर आस्रासन में क्या इन मज़दूरों को नया मिल पाती है की नहीं एक्प्रेस रिपोर्टर सकते अराजपूर रायपूर